ये कन्या पकाया है इसमें हमने। वो बहुत बहुत आपको हम भी ऐसे खा लेते कभी देखो, ये देखो बहुत अच्छा लग गया।
तब तो ये बड़ा स्वादिष्ट हो गया होगा, इसीलिए आप खा रहे थे लोग।
ये देखो हम अभी डाल के सबको खिलाता है। ये देखो सब इंटरेस्ट से खाएंगे, हो गया मतलब ही हो जाता है इतने इतने में सबको। ये पैरा है, क्या होता है और अपना पेट पालन कर लेती है, इसमें कोई दो मत नहीं।
हाँ। अच्छा, नमस्कार दोस्तों, मैं omprakash ausar। आप बकरी पालन के गजब के वीडियो देखने जा रहे हैं। इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको। और देख रहे हैं बकरियां क्या खा रही हैं, ये भी सीखने को मिलेगा। और ये जो आइटम है ये बहुत यूनिक है और सबके घर पे उपलब्ध है, फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध है। जो धान की खेती करते हैं उनके घर पे, ऐसा ही है ना, जो धान की खेती करते हैं उनके घर पे फ्री ऑफ कॉस्ट पे उपलब्ध है।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल सर।
लेकिन आजकल लोगों ने इस्तेमाल करना बंद कर दिया है और ये बहुत महत्वपूर्ण है। और इधर देख रहे हैं कि पैरा कैसे खाती हैं बकरियां, ये भी समझाएंगे। आज तक हमने खाली समझाया कि पैरा कुट्टी कैसे खाती हैं बकरियां, यहाँ पैरा कैसे खाती हैं बकरियां, ये समझने जा रहे हैं इस वीडियो पर। ये वीडियो हम आपको बालाघाट Madhyapradesh से दिखा रहे हैं और बकरियों पे, गायों पे, भैंसों पे बालाघाट का गजब का काम है जिसका जवाब पूरे देश भर में कहीं नहीं है। और ये भाई साहब हमारे साथ हैं। नमस्कार भैया, आपका परिचय बताइए।
नमस्ते, मेरा नाम अमृतलाल रहंगड़े, ग्राम केसलेवाड़ा, पोस्ट केसलेवाड़ा, जिला बालाघाट हट्टा।
यहां से आपका एड्रेस है, ठीक है।
जी
इससे पहले आप क्या करते थे?
सर, मैं किसान से ज़मीन से जुड़ कर के नौकरी गवर्नमेंट तक के रहा।
अच्छा,
मैंने अपनी नौकरी अड़तीस साल सेवा दिया। आदिम जाति कल्याण विभाग के अंतर्गत कन्या छात्र हट्टा में पदस्थ रहा।
हाँ। हाँ।
इकतीस मई दो हज़ार चौबीस को मैं रिटायरमेंट लिया। उसके बाद पुनः मैं अपने जगह में आकर के अपने कृषि कार्य में जुड़ गया।
हाँ।
यह काम मेरा आज का नहीं है, बहुत पहले से काम लगा है।
अच्छा,
मेरा सम्मिलित परिवार है, मेरे साथ में बाल बच्चे, नाती नातियों, बहू बेटियां सब हैं, भाई लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, सबका सामूहिक परिवार है, सामूहिक से कार्य।
मछली पालन और मुर्गी पालन भी है।
मछली पालन, मुर्गी पालन, ये मार्गदर्शन मुझे ही पहले मिला किसी के माध्यम से। मैंने, मेरे बच्चे ने पढ़ाई किया, पढ़ाई के बाद में क्वालिफाई लड़के हैं मेरे सब, एम ए बी एस सी किए हुए हैं, मगर नौकरी करने के लिए इच्छुक नहीं रहा वो।
हाँ।
तो मैंने एक छोटा सा व्यवसाय खुलवाया मुर्गी पालन वाला।
हाँ।
सब बच्चों से स्टार्टिंग किया। आज वो आपने देखा बहुत अच्छा कार्यक्रम जमा। उसके बाद में मैंने किसी ने सोचा कि बोले यार आपके यहाँ घर से ही लगा मकान है, खेत है, आप छोटा सा एक तालाब बनाइए और हम मछली पालन करें।
हाँ।
तो एक छोटे तालाब से मछली पालन का उपयोग हमने चालू किया। उस पर मेरे लड़के ने इंटरेस्ट लिया।
हाँ।
इंटरेस्ट कर लेने के बाद में धीरे धीरे इस कार्य को जो डेवलपमेंट किया तो आज यहाँ तक ये पहुँच गया कि शायद मेरे गांव में मेरे गांव के मेरे बच्चे का एक नंबर पे नाम है। इसमें कोई दो बात नहीं है।
मेरे अंदाज से Madhyapradesh और Chhattisgarh में RAS सिस्टम से मछली पालन मैं पहली बार फिल्मा रहा हूं। इतना सारा फिल्माने के बाद, यानी कि इस क्षेत्र पे RAS सिस्टम से मछली पालन नहीं होता, इनके यहाँ होता है, वो हम फिल्मा रहे हैं।
जी जी जी
ठीक है सर, तो चलिए सर से समझते हैं कि किस तरीके से बकरी और गायों का पालन करते हैं, ये आपको समझाएं। लेकिन उससे पहले कहूँगा, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे इस तरीके के वीडियो के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। अगर ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लें। बकरियां कितनी है सर?
सर मेरे पास में बकरियाँ तो एक खंडी रहती थी, यानी बीस नंग, मगर इसे बरसात को देखते हुए मैंने उसको कम कर दिया, बेच चुका है।
अच्छा, हाँ।
अब बकरियाँ मेरे पर वनली वन आठ दस नंग है, जिसमें माउस बकरियाँ चार है, पाँच छः बच्चे हैं, और बरसात की वजह से इनमें अभी दुबलाईपन है, खिलाना पिलाना वही चल रहा है, मगर इंटरेस्ट साथ नहीं खा पा रही है।
हाँ। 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 हाँ।
फिर भी जो है हम लोग दलिया खिलाते हैं, कुटार मणते हैं, और ये पैरे वाला सिस्टम जो है, पैरा, हाँ हाँ जी हाँ, ये पैरा है, क्या होता है पूरी तरह से इनकी खाना पूर्ति नहीं कर पाता आदमी, इसीलिए कह के दिन में पैरा को ऐसे बांध देते हैं और बकरियां उसको खींच खींच के खाती है और अपना पेट पालन कर लेती है, इसमें कोई दो मत नहीं।
हाँ। हाँ। अब मुझे ये पहले समझा दीजिए सबसे पहले। हाँ, ये सिस्टम कोई करता नहीं, यहाँ से देख के हम समझाते हैं। ये देखिए, हाँ ये, हाँ। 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 अच्छा, अभी हम क्या है ज्यादातर पैराकुट्टी खिलाते लोगों को देखे हैं, ठीक है।
जी जी
अब हम फर्स्ट टाइम देख रहे हैं कि किसी ने डाल डगाली जैसे पत्तियों जैसे इसको बांध दिया है, तो ये नीचे रखते हैं तो खाती हैं कि नहीं?
हाँ हाँ नहीं खाती सर, नीचे रखने में खराब कर देगी, टॉयलेट कर देगी, यूरिन कर देगी, इसलिए सब बांध दो ना, खींच खींच के खा लेती है वो और अपनी इच्छा की पूर्ति कर लेती है।
अच्छा, हाँ, अच्छा, ठीक है। एक
मैंने यहाँ तक है सर कि बकरी पालन में दस दस बीस बीस हज़ार के बकरी बेचता हूँ, ये कोई मेरे लिए नई चीज़ नहीं है, ये हमारा सब व्यवसाय है, पहले जुड़ा हुआ है।
हाँ। हाँ। हाँ।
गाय भैंस बकरी पाला मेरे पास में पच्चीस पच्चीस चालीस हज़ार के मैं बोदी बेचता हूँ बिजाउर, मगर इस साल क्या हुआ कि थोड़ा सा हम लोग कुछ कार्यक्रम में रहे, इसलिए कि नहीं करा अभी बोधों को तैयार करूँगा, एक एक बोधा मेरा पचास पचास हज़ार का जाएगा।
अच्छा। हाँ। हाँ, और ये यहाँ कहते हैं जो भैंसा का जो बच्चा होता है उसको कहते हैं बोदा।
हाँ। बोदा।
Chhattisgarh वालों ने बोदा शब्द सुन रखा है, लेकिन वो इतना ही सुने हैं कि ये बोदा के जैसे है, और ये बोदा क्या होता है उसको नहीं मालूम है Chhattisgarh वालों को।
हम्म,
तो इसको कहते हैं बोदा, जो भैंस का बड़वा होता है उसको कहते हैं।
बोदा। इसका एक भैंस की बिजाई का लेने के लिए मैं सात सौ रुपये लेता हूँ।
अच्छा, बिजाई के सात सौ रुपये लेते हैं।
हाँ, एक भैंस आती है तो सात सौ रुपये लेते हैं हम लोग।
अच्छा, हाँ।
हाँ, ये बहुत दुबले पतले हैं अभी, अभी तैयारी में नहीं आए हैं, जब तैयारी हो जाएगी तो सब आसपास की भैंसें मेरे घर में आती है तो मैं ये पालता हूँ।
हाँ। हाँ। अच्छा, और आपके यहाँ ये जो है आ, दूध कितना होता है? जरा इधर चलते हुए सर।
अभी दूध सर कम हो चुका है, अभी करीबन सात आठ लीटर दूध हो रहा है। दूध की कमी इसलिए हो गई कि बरसात पानी है और गाय भैंसियाँ गभीना हो चुकी है और मौसम को देखते हुए दूध में कम पड़ गई है, तो अभी दूध कम है उसे।
हाँ। हाँ। अच्छा, और देखिए घर का पर्ची है इधर, कोठा का, इसको कोठा ही कहते हैं कि कोठा ही कहते हैं ना यहाँ भी।
हाँ, इसको कोटा जनार बांधने का पूरा फर्शिंग वाला। जी जी जी
इधर कोठा है, और कोठा के दीवार पे जैसे आप देखेंगे कोठा का आपको दीवार दिख रहा है, उस पे यहाँ पे राड को मोड़ के लगा दिया जिससे बांधते हैं।
हाँ हाँ।
और ये कितना सिस्टमेटिक बना है ये देख के आप समझ सकते हैं। जैसे यहाँ पर सीट लगा है, और सीट से नीचे की बनावट को अगर हम समझेंगे तो इधर देखेंगे तो इधर ऊपर है और इधर से जस्ट आंगन के तरफ ये नीचे है और नीचे आंगन है, यानी कि ये यूरिन वूरिंग करती है, पेशाब वगैरह करती है, वो सब नीचे चला जाता है।
बिल्कुल सब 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 निकल जाता है, सब निकल जाता
थोड़ा सा पानी मारते होंगे तो गोबर नीचे चला जाता है।
पूरा पूरा सफाई पूरा।
ऐसा ही होता है ना सर। अब बकरियों पे लौट के आते हैं, बकरियों के लिए सर ने एक विशेष आइटम बनाई है और जैसे कि ये देख रहे हैं, ये जो बच्चा है खा रहा है पैरा, इसी तरीके से खाने लगता है सर।
जी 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 इधर इसको हम लोग वही दाना खिला के हमने दिखाया।
हाँ, इसको और क्या क्या देते हैं सर?
हाँ हाँ
नहीं अभी दाना दिखाएंगे। हाँ अभी तो खा रही थी, उसमें क्या क्या नहीं दिखाए। आइए आइए आइए, ये अभी हम दिखाएंगे।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। जी जी हाँ, भूसा भी इसमें डाल देते हैं, मैदा वगैरह थोड़ा थोड़ा कभी डाल दो, है ना, तो ये तो हम पका के खिलाते हैं।
इसके अलावा भूसा वगैरह भी होता है क्या बालाघाट में? हाँ हाँ, जरा दिखाइए। ये इसको इसको दिखाते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है और इसके हमने बहुत सारे वीडियो भी किए हुए हैं आगे चल के।
ये देखिए
इसमें क्या क्या है सर, ये देख रहे हैं, इसको ये चावल का कोढ़ा और कनकी है।
हाँ, अच्छा वो कन्या कन्या को पकाए करके इसमें ये कन्या पकाया है इसमें हमने, और चूनी डाल देता है, जो उड़दे की चूनी थोड़ी सी, और हाँ इसमें थोड़ी सी रखी है, हाँ तो दोनों जगह मिश्रण बन गया।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा उड़द की चुनी डाले हैं। अरे गजब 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 गजब।
देखिए हम पढ़ा रहे हैं।
हम्म, रुको रुको रुको, ये इसमें कोढ़ा है, कनकी है।
हाँ
कोढ़ा का मतलब होता है चावल को, धान को जब कुटवाते हैं तो उससे कोढ़ा निकलता है और जिसके घर भी चावल होगा वो उसको बहुत अच्छे से जानता है।
हाँ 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 वही है वही है ये वाला, हाँ
और ये कोढ़ा है और उसके साथ जो चावल का टुकड़ा होता है वो है, फिर उड़द की चुनी डाल दिए हैं, तब तो ये बड़ा स्वादिष्ट हो गया होगा, इसीलिए आप खा रहे थे लोग।
हाँ, चूनी, हाँ वो बहुत बहुत आपको हाँ, हम भी ऐसे खा लेते हैं कभी। देखो ये देखो बहुत अच्छा लग गया, कोई दिक्कत नहीं।
हाँ तो लगेगा ही, उड़द का चुनी है तो लगेगा नहीं जी।
हाँ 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 ये ये देखो हम अभी डाल के सबको खिलाता है।
ठीक है, जरा इसको डालिए सर।
ये देखो सब इंटरेस्ट से खाएंगे, हो गया, मतलब ही हो जाता है इतना इतने में सबको। ये देखिए
हाँ
ये ठीक है,
हाँ, ये हाँ हाँ, इस तरीके से खिलाते हैं।
ये ये सिस्टम है। हाँ पूरा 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 कोई दिक्कत नहीं।
अच्छा, पूरा सफा चट कर जाती होंगी सर? हाँ, पूरा सफा चट कर जाती होंगी। उधर वो बच्चे को भी दे रहे हैं, बच्चे भी खाते हैं इसको, कोई दिक्कत नहीं होता इसको खाने से, सब खाते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता इसको खाने से, बच्चे भी खाते हैं बोल रहे हैं।
या आइयो हाँ हाँ नहीं कोई दिक्कत, सब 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 कोई दिक्कत
जबरदस्त देखिए, और इसमें बहुत कम पैसा लगता होगा, आपके घर का हो गया तो घर का चावल खाते हैं कि कैसे करते हैं आप लोग?
बहुत बहुत कम। नहीं, खैर खरीद के लाते हैं, घर का तो हम भेज डालते हैं। आजकल तो घर का कौन करता है, आजकल सब मार्केट से खरीद के लाओ कट्टियाँ, साढ़े सौ नौ सौ रुपये दस रुपये कट्टी पचास किलो की, और बनाओ खिलाओ सब जानवरों को, भैंसी गाय सबको।
अच्छा, हाँ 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 हाँ, तो ये ये देख रहे हैं, ये और ये कम पैसे पे मिलता है, कोढ़ा भी नौ दस रुपया के आसपास किलो पे मिल जाता है, मतलब गेहूं के चोकर से तो इसका रेट कम ही रहता है।
बहुत कम। हाँ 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 कम ही रहता है।
ठीक है, और ये देख रहे हैं, और जिनके घर पे है उनको तो और कोई दिक्कत ही नहीं है, घर पे जिनका है उनको कोई दिक्कत नहीं,
ये है ना, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। वो तो हमारे घर पे होता है, पर आजकल कोई किसान घर में पिसाता है, सब बेच देता है, खरीद के खाता है, घर का चावल नहीं खाता आदमी, नहीं ना।
कुटवाता नहीं है। हाँ हाँ, और जो घर का खाता होगा उनके पास आसानी से उपलब्ध है।
हाँ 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 हाँ
ठीक है, तो ये देख रहे थे हम कोढ़ा खिला के सर गरम कर रहे थे। जब मैं मछली पालन फिल्माने जा रहा था तो उधर पे ये गर्म कर रहे थे तो मैंने कहा इसका क्या करते हैं, तो भैया ने बताया कि इसको बकरियों को खिलाते हैं, गायों को खिलाते हैं, भैंसों को खिलाते हैं।
हम्म हम्म
तो मैंने सोचा कि ये वीडियो आपको दिखा दूं, क्योंकि बहुत घरों पे पहले के दिनों पे हमारे यहाँ ये होता था और ये एक अच्छा आहार है जानवरों के लिए और इसका इस्तेमाल पहले गाँव पे किया करते थे।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
तो धन्यवाद। मैं omprakash ausar। वीडियो पसंद आया तो वीडियो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारी पुरानी पद्धतियाँ आज के नए जवानों के, नए जमाने के जवानों के पास पहुंच सके। तो धन्यवाद। मैं omprakash ausar, धन्यवाद।